Hello everyone, myself Anish Vadhel और आज हम देखने जाने वाले हैं important questions of lower limb. सबसे पहला क्वेश्चन आता है fascia lata and its modifications का। डीप फेशिया ऑफ थाई होता है ना, उसका मॉडिफिकेशंस क्या क्या होते हैं, उसके ऊपर से बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट क्वेश्चन बनता है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Femoral triangle. ये Lower Limb का सबसे ज़्यादा, हर दो साल में एक बार तो यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा ही जाता है, इसलिए मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। इसके बाद Femoral nerve. Femoral nerve से ऐसे तो कोई क्वेश्चन नहीं आता, पर कभी-कभी एसक्यू या फिर एमसीक्यू में पूछ लेते हैं। इसके बाद Adductor canal. Adductor canal के पे भी वो शॉर्ट नोट पूछ सकते हैं, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसके बाद Obturator nerve. Obturator nerve इस पे भी सेम एसक्यू या एमसीक्यू ही बनेगा। इसके बाद posterior compartment of thigh. Posterior compartment of thigh, उसके मसल्स होते हैं, उनकी सेम कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, ये शॉर्ट नोट में पूछ सकते हैं। इसके बाद Sciatic nerve. Sciatic nerve पे लॉन्ग क्वेश्चन या शॉर्ट नोट जो जाए वो पूछ सकते हैं। Sciatic nerve उसकी tibial branch, common peroneal branch और कितने सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। इसके अलावा Arches of foot. Arches of foot भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी लॉन्ग क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसके बाद venous drainage of lower limb. Venous drainage of lower limb में तो दोनों आ जाएगा, great saphenous vein, small saphenous vein, इसके ऊपर भी लॉन्ग क्वेश्चन होता है। इसके बाद फ्लेक्सर एंड Extensor retinaculum, इसके ऊपर लॉन्ग क्वेश्चन तो नहीं बनता, इसके ऊपर जनरली शॉर्ट नोट ही बनती है। और फिर लास्ट के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एक है Hip joint और दूसरा है knee joint. Most most important है, जितने इंपॉर्टेंट लगा दे उतने कम ही है। तो ये आप यूनिवर्सिटी एग्जाम है आपकी, तो ये दोनों क्वेश्चन तो आप छोड़ के जा ही नहीं सकते, इतने इंपॉर्टेंट है।
बस इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपने इतने सही तरीके से कर लिए तो आपको Lower Limb में ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इतने ही क्वेश्चन है। देखो एक पेज में ही आ गए सारे के सारे, बहुत ईजी है। इस पर ज़्यादातर एमसीक्यू है ना वो बहुत अच्छे बनते हैं, नर्व्स से और ब्लड वेसल्स से बनते हैं ना। तब इसमें अगर Lower Limb की बात करें तो उसमें नर्व्स और ब्लड वेसल्स है ना, वो आप चैप्टर के साथ मत पढ़ना है। अपेंडिक्स बीडीसी में देखोगे ना तो चैप्टर Lower Limb का पोर्शन ख़त्म हुआ है, वहाँ पर अपेंडिक्स में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो बस चलिए इसी तरह पढ़ते रहिए। All the best.